आन जी मेरी योडियो फैमिली क्या हल चाले है आप सब क्या होप मज़े में होगे और आज आपके लिए क्लिए लेकर आऊ ZTE Xon 30 5G फोन और इस फोन के साथ ही टेक सीजन की हो गई है शुरुआत इसके बाद बहुत सारे स्मार्ट फोन की वीडियो आने वाली है Samsung Z Fold 3 जो है उसकी वीडियो कुछ ही दिनों में बट अभी करते हैं ZTE Xon 30 की अन्बॉक्शिंग बहुत ही जल्दी इंडिया में भी रिलीस होने वाला है North America में 9 September से मिलने लग जाएगा World का पहला फोन है जिसमें 2nd Gen Under Display Camera है तो इसको देखने के लिए मैं बहुत जाद एक्साइटेड हूँ और 2nd Gen जो Under Display Camera है किसी भी फोन में आपको नहीं मिले गा है तो सब देखते हैं बट पहले निकाल लेते हैं बॉक्स से बहार ZT Exxon 30 को और 2-4 दिन से पढ़ा हुआ था आज वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि एंबार्गो के अंदर था मैं तो अब भी जैसे ही टाइम पूरा हुआ मैंने साथ ही वीडियो रिलीस कर दिया है और अब खोलते हैं बॉक्स को 1,2,3 टाडा और यहां पे है हमारा Exxon 30 फोन 6.92 इंचेस की फोन को फोन को थोड़ी सी देर में देखते हैं बॉक्स के अंदर देख लेते हैं क्या-क्या है और बैक कैमरा आपको यहीं से दिख रहे हुआ है चार कैमरा है 64 मेंगापिक्सल का में शूटर है SIM Ejector Tool, Hardback वाला Clear Case, Type-C Charging Cable आपके फोन को चार्ज करने के लिए यहां पे 65W का USB-C वाला Power Adapter हमें बॉक्स के अंदर ही मिल रहा है और उसके साथ ही एक और चीज़ मिल रही है जो बिलकुल भी common नहीं है आज के टाइम में वो है काफी सारे different different colors यहां पे मुझे देख रहे हैं और जो camera layout है camera module जो है वो काफी खतरनाक है और यहां पे अगर मैं इस finish की भी बात करूं यहां पे micro beam texture मिल रहा है और देखने में यह जो phone है काफी अच्छा लग रहा है और मेरे पास black color है इसके अलावा एक aqua color भी आता है अब जो हमारा phone है वो setup हो चुका है और front camera की अगर मैं बात करूं यहां पे second generation वाला under display camera use करता है यह phone और under display fingerprint reader है इसमें तो front में आपको कोई भी चीज नहीं दिखेगी screen के अलावा अगर मैं कुछ apps की बात करूंँ प्ले स्टोर अगर हम लोग open कर लें जहां पे आप देख सकते होगी camera जो है वो आपको नहीं दिख रहा है ZTE का claim है जो pixel density है display की सिर्फ camera की आगे वाले portion में जहां पे front facing camera है वहाँ पे और उसके साथ ही special driver यह लोग use कर रहे है जिससे जो front camera है वो कम से कम दिखे लोगों को जब वो everyday life में इस phone को use करे और बहुत ज़ादा हथ तक जो ZTE है अपने इस काम में successful हो चुका है जो camera है वो बहुत ही rare है कि आपको दिखे जब आप इसको use कर रहे हो बट अगर आपने अपने phone को बंद किया हो और एक specific angle से light पड़ती है अगर मैं pass रखूँ और मैं try करूँ कि मैं आपको दिखा पाँ तो शायद आपको camera दिख रहा हो इस जगा पे तो कुछ-कुछ angles में आपको camera दिखेगा और जब आप screen को use भी कर रहे हो तब भी आपको camera जो है वो इतना जादा नहीं दिखता है बट कुछ scenarios के अंदर जो आपका camera है हलका हलका आपको top side पे इस जगा पे देख जाएगा बट इससे पहले मैंने एक ही phone यूज किया जहां पे अंडर डिस्प्ले कैमरा देखा था और वहां पे वो जो camera काफी visible था तो अगर मैं यहां पे YouTube भी open करते हो तो आप लोग देख सकते हो top side में जो camera है बहुत ही मुश्किल है देख पाना मुझे तो यहां से नहीं देख रहा है बट अगर एक specific angle से light परती है अगर आप बहुत ही धिहान से ढूंड़ोगे तो आपको दिखेगा जब आप screen को use कर रहे हो जैसे भी grey color है जो camera है वो black dot नहीं दिख रहा है वहां पे ऐ यह जो under display camera है यह इस phone का सबसे बड़ा highlight है अब जो front camera है वो तो आपको दिखा दिया है जो इसकी main highlight है इसके इलावा देखते है phone में और क्या क्या मिलता है अगर left side की बात करें तो left side में आपको कोई भी button नहीं दिखेगा bottom में आपको speakers दिख जाएंगे उसके साथ ही एक mic usb PC port आपके phone को charge करने के लिए SIM tray है और micro sd card slot है आप चाहो तो dual sim use कर सकते है और चाहो तो micro sd card अगर right side में आ जाएं तो यहाँ पे है power button और power button के बिलकुल उपर ही है volume rocker keys top की बात करें तो top में हमें एक mic दिख रहा है लोग के अलावा अगर उपर आ जाएं तो यहाँ पे 4MP का prime camera है 8MP का ultra wide camera है 5MP का macro और 2MP का depth sensor आपको मिल रहा है नीचे है flash front camera का मैंने सब कुछ तो दिखा दिया बट resolution बताना भूल गया वह 16MP फोन में मिलता क्या क्या है वह तो देख लिया front camera की selfie लेके देखते हैं कि कैसी आती है selfie under display camera से picture quality जो है वह decent है बट यह सिर्फ first impressions है proper जो camera video है कल को आपको चैनल के ऊपर मिल जाएगी के अलावा अगर कुछ और specifications के अब हम लोग बात करें तो ZTE Exxon 30 के अंदर हमें मिल जाती ह screen जिसका resolution 2460 by 1080 और इसका जो aspect ratio है वो है 20.5 by 9 और काफी बड़ी screen है काफी tall screen है तो वीडियो देखने का काफी मज़ा इसमें आता है अगर आप YouTube के लिए लेना चाहते है तो perfect device रहेगा क्योंग काफी बड़ी screen है और 10 bit HDR को यह वाली screen support करती है और उसके साथ ही 120 Hz का refresh rate आपको perfect device रहेगा उसके साथ ही इस phone के अंदर ZTE ने डाला है triple cooling system gamers को focus में रखते हुए कि अगर आप gaming कर रहे हो जो आपका phone है वो गरम ना हो इसके लावा अगर कुछ और specifications की बात करें तो यहाँ पर दो variants आते हैं पहला है 8GB plus 128 GB जो की मेरे पास है दूसरा version है 12GB RAM और 256GB storage के साथ औ और दोनों ही version में आपको external storage का support मिल जाएगा Android version की अगर मैं बात करूं तो Android 11 के ऊपर based MyOS 11 जो की ZTE का अपना skin है उसको यह लोग यूज कर रहे है तो अभी जादा मैंने इसको use नहीं किया है in-depth वाली जो वीडियो है वह थोड़ी दिनों में आ जाएगी कल camera वाली वीडिय अगर अभी मैं first impressions की बात करूं तो screen जो है काफी responsive है 120Hz जो है वह काफी smooth लगा है और हाँ processor के बारे में बात करना कैसे बूल गया यहाँ पे हमें मिल रहा है Snapdragon 870 5G processor OLED screen है इसके साथ ही अगर इसके weight की बात करूं तो 189 grams है weight और 7.8 mm थिक है काफी slim यह वाला phone है बैटरी की बा wireless charging आपको इस phone में नहीं मिलेगी अगर मैं ZTE Xon30 के price की बात करूं तो 499 का है 128 GB वाला version इंडिया की अगर मैं बात करूं तो 26-3000 के बीच में होगा इसका price और 9 September से यह जो phone है available है खरीदने के लिए अगर आप खरीदना चाहते हो तो description में है link जिस पर click करकर आप लोग अपने ले सकते हो ZTE Xon30 इंडिया की जो releasing date है वो अभी disclose नहीं किया बट September या October के अंदर ही यह वाला जो phone है इंडिया में भी available हो जाएगा और यह थी मेरी video ZTE Xon30 5G unboxing and first impressions के उपर first impressions जो है वो अच्छे ही है तो कैसा लगा आपको यह वाला phone और कैसी लगी मेरी video प्लीज मुझे बत लेते हैं आज की video में किसको मिलता है shout out जिनको आज instagram के उपर shout out मिल रहा है वो है pulket garg इनकी ID है pulket garg underscore 11 thanks pulket instagram पे follow करने के लिए तो अगर आप भी चाहते हूँ कि next video में आपको मिले shout out तो instagram पे करो मुझे follow मेरी ID है I'm happy ओजला तब इसी note के साथ video को करता हूं खतम मिलूंग आ आप से next video में तब तक के लिए take care bye bye